एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल g t Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका इंग्लिश गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Lucent Junior English Grammar के चैप्टर 23, जो कि है infinitive, gerund and participle, उसके एक्सरसाइज 2 के सॉल्यूशन को लेकर। डायरेक्शन में लिखा हुआ है pick out the gerunds in the following sentences, यानी जो सेंटेंसेस दिए गए हैं उनमें से हमें gerunds को छांटना है। इस वीडियो में मैं आपको सारे क्वेश्चन के आंसर्स बताऊंगा, gerund क्या है ये बताऊंगा, और इसके अलावा जो है वो आपको रूल्स भी एक एक सेंटेंस में बताता चलूँगा कि कैसे हुआ। ठीक है, तो ये बताएं उससे पहले बताना चाहूँगा, अभी ऊपर आई बटन में आपको एक लिंक नज़र आ रहा होगा, एक्सरसाइज इसी इसी बुक के एक्सरसाइज वन का, इसी बुक के इसी चैप्टर का एक्सरसाइज वन का, जिसमें इन्फिनिटिव को छांटना था। यदि आपने उसे नहीं देखा है तो ऊपर जाकर देख ले, बाकी ऊपर और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आप चेक कर ले, बहुत सारे Playlist मिल जाएंगे। हमारे चैनल पर जितने भी वीडियोज़ बनते हैं उन सब के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। बुक्स के नाम से ही है, बाकी एक ग्रामर टॉपिक्स इन इंग्लिश के नाम से होगा, जिसमें ग्रामर के सारे topics, tense, voice, narration, noun, pronoun, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सब पर एक्सप्लेनेशन वीडियोस बन चुके हैं, जो नहीं बने हैं वो जल्द बन जाएंगे। और यहाँ पर जितने भी आपको, ये तो सॉल्यूशन वीडियो है, ये तो आंसर वीडियो है, इसमें भी ये एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, तो ये सब आप लोग अपना देख लेंगे। हम लोग सीधा चलते हैं, टेस्ट योरसेल्फ से होता है एक्सरसाइज शुरू, तो उसके पहले क्वेश्चन से। लेकिन थोड़ा सा gerund के बारे में आपको परिचय दे दूं मैं, बाकी बुक पढ़ करके आप बेटर तरीका है, बुक पढ़ें, रूल्स को देखें, उसके बाद आप बनाएं, जो गलती हो वो हमसे मैच कर लें, क्योंकि मैं तो रूल बताता हूँ, लेकिन सेल्फ स्टडी का ज़्यादा महत्व है। हाँ, जहाँ कन्फ्यूजन है आपका गलत हुआ तो क्यों हुआ, ये आप दोबारा रूल्स भी देख सकते हो, मैं बताया वो रूल है कि नहीं, ये आप कंफर्म कर सकते हैं। बाकी आपको मैं बताना चाहूँगा कि मैं स्वयं जो है वो एक शिक्षक पहले हूँ, यूट्यूबर बाद में हूँ। पिछले दस सालों से, दस साल को क्रॉस कर गया हूँ, ग्यारहवां साल से जो है वो मैं Government School में हूँ। उससे पहले मैं CBSE के दो बड़े स्कूलों में पढ़ा चुका हूँ, जीडी मदर इंटरनेशनल स्कूल और Holy Mission Senior Secondary School, दोनों ही मुजफ्फरपुर बिहार में है, वहाँ मैं पढ़ा चुका हूँ। चलिए, तो सबसे पहले वर्ब जो होता है प्रिंसिपल वर्ब, प्रिंसिपल वर्ब के बारे में पिछले वीडियो में बताया था, उसमें यानी जिसका वर्ब फॉर्म होता है जैसे V one, V two, V three, V four, V five, तो हम लोग जो है उसका वी फोर जो होता है वही आपका जो है gerund कहलाता है, वही रूप मतलब वही कहलाता है, ऐसा नहीं। तो वर्ब में जो I N G, जैसे गो है तो उसमें I N G लगा देंगे तो ये गोइंग है ना, रन है ना, तो उससे बना देंगे रनिंग, तो यही आपको gerund होता है। लेकिन इसमें कुछ कुछ अंतर है कि सब सारे ही I N G gerund नहीं होंगे, ठीक है। जैसे आ जाइए gerund, स्पीकिंग is easy, बोलना आसान है, ये सब्जेक्ट के रूप में जब I N G वाला आएगा तो वह gerund है, सब्जेक्ट के रूप में नहीं आएगा तो फिर अगले एक्सरसाइज में हम लोग जानेंगे कि या तो वो पार्टिसिपल होगा, है ना, या क्या होगा? डूइंग इज़ डिफ़िकल्ट, करना मुश्किल है, तो डूइंग क्या हो गया आपको? gerund हो गया, है ना, क्योंकि ये सब्जेक्ट के रूप में है। Writing English is easier than speaking it, है ना, अंग्रेजी लिखना जो है वो ज़्यादा आसान है बोलने से, तो राइटिंग क्या और स्पीकिंग दोनों gerund हो गए, क्योंकि ये नाउन की तरह काम कर रहा है। I am fond of reading poems, है ना, फॉन्ड ऑफ रीडिंग, रीडिंग भी यहाँ पर जो है हो गया। I am reading रहेगा तब वो नहीं होगा, लेकिन यहाँ रीडिंग होगा, क्यों? या तो जो है वो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा या फिर प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में आएगा, तब भी वह होगा। तो ये दो रूल्स हो गए, ठीक है। जो रूल्स आपके ध्यान में ना हो, यदि मैं बोलता हूँ तो उसे नोट कर ले कि नहीं ये जो है अच्छा ये रूल है, वैसे या तो बुक में उसको अंडरलाइन कर ले, हाईलाइट कर ले हाईलाइटर से, ठीक है। फिर है दे लाइक ट्रैवलिंग, यहाँ पर भी जो है वो आपको ट्रैवलिंग हो गया। अच्छा इसमें कैसे पहचानेंगे, तो इसमें देख लीजिए पहले एक वर्ब रहेगा और दूसरा वर्ब जो है, पहला प्रिंसिपल वर्ब रहेगा और दूसरा जब रहेगा आईएनजी वाला तब वो होगा। Travelling is essential for learning, है ना, यहाँ पर ट्रैवलिंग जो है वो आपको सब्जेक्ट के रूप में हो गया, हालांकि लर्निंग भी हो गया, हो जाएगा, है ना, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको यह इसके ऑब्जेक्ट के रूप में, मैं इसका नहीं होता है तो मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ ताकि आप करेक्शन करवा दूंगा, लर्निंग भी हो जाएगा। बाकी है gambling is bad for society, यानी कि आ, अच्छा ये दो तीन का मीनिंग मैंने नहीं बताया तो बता देता हूँ। I am fond of reading poems का हो जाएगा, मैं कहानियाँ पढ़ने का शौक, कविताएं पढ़ने का शौकीन हूँ। दे लाइक ट्रैवलिंग, वे यात्रा पसंद करते हैं। Travelling is essential for learning, यानी यात्रा करना सीखने के लिए ज़रूरी है। अगला है gambling is bad for society, यानी जुआ खेलना समाज के लिए बुरा है। यहाँ पर गैम्बलिंग सब्जेक्ट के रूप में हुआ, इसलिए यही gerund है। I hate drinking, drink mean शराब पीना, तो यहाँ पर ड्रिंकिंग जो है वो आपको gerund हो गया, पहले से हेट शब्द है ही, पहले से हेट वर्ब है ही। फिर है my favourite activities are travelling, gossiping and eating, है ना, मेरी जो है वो पसंदीदा क्रियाकलाप क्या है, यात्रा करना, गपशप करना और खाना। तो इसमें ट्रैवलिंग, गॉसिपिंग, ईटिंग, ये जो तीनों हैं ये तीनों के तीनों gerund है। Her hobby is listening to music, है ना, उसका आ, मतलब शौक जो है वो आ, संगीत सुनना है, तो यहाँ लिसनिंग हो जाएगा, ठीक है। इज़ ये इस वर्ब के बाद आया और इसमें जो है यह नाउन की तरह काम किया। क्यों, मेरा जैसे माई हॉबीज़ कहेंगे सर इज़ के साथ I N G, आपने कहा ही इज़ लिसनिंग होगा, नहीं होगा, ही इज़ लिसनिंग नहीं होगा, लेकिन माई हॉबी इज़ लिसनिंग होगा। कैसे हुआ, तो यहाँ पर यह वर्ब का मेन काम का सुनने का, जैसे कहते हैं I am listening का या शी इज़ लिसनिंग कहेंगे तो वह सुन रही है, लेकिन यहाँ क्या करा है कि नहीं, सुनना उसका शौक है, सुन रही है, रहा नहीं लगा उसमें, I N G का काम नहीं किया यहाँ। अगला है whose hobby is painting over here, है ना, यहाँ पर किसका शौक पेंटिंग का है, फिर यहाँ पर पेंटिंग हो जाएगा, है ना। वही रहता कि I am painting तब नहीं होता, लेकिन यहाँ पर वो पेंटिंग रहा ही रही के अर्थ में नहीं है, किसका शौक जो है वो पेंटिंग है, यानी चित्रकला है। अगला है nobody has smoking as a habit here, यहाँ पर किसी की आदत स्मोकिंग का नहीं, यहाँ भी स्मोकिंग जो है रहा रही के सेंस में नहीं आएगा और इसलिए यहाँ भी यह gerund होगा। आगे बढ़ेंगे, my son's hobby is reciting poems, है ना, कविता पाठ करना, मेरे पुत्र का शौक जो है वो कविता पाठ करना, यहाँ रिसाइटिंग हो जाएगा। Shivam's favourite activity is watching TV, Shivam का फेवरेट एक्टिविटी जो है वो टीवी देखना है, है ना, तो यहाँ पर जो है वॉचिंग आपको हो गया gerund. Somebody has driving as a hobby, कुछ लोगों को ड्राइविंग ही है हॉबी होता है। फिर यहाँ देखिए राह रही के अर्थ में नहीं आएगा, तो यहाँ पर जो है ड्राइविंग आपको gerund है। He is fond of hunting, अब बताया था प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में भी ये रहता है, तो हंटिंग है ना, वह जो है हंटिंग यानी शिकार का शौकीन है, तो यहाँ हंटिंग ही आपको gerund हो गया। फिर है seventeen number, Bobby likes flying kites, है ना, बॉबी जो है वो पतंग उड़ाना पसंद करता है, यहाँ फ्लाइंग हो गया। ही वेंट ऑन स्विमिंग, फिर वे ही ही वाज स्विमिंग तब नहीं होगा, लेकिन वह स्विमिंग करता रहा, है ना, तो यहाँ पर जो है स्विमिंग जो है वो आपको gerund है। ड्रिंकिंग यानी शराब पीना इज़ टू बैड, तो यहाँ ड्रिंकिंग सब्जेक्ट के रूप में काम आ रहा है, इसलिए जो है आपको gerund है, है ना, ड्रिंकिंग यानी शराब पीना बहुत बुरा है। I will stop going there, मैं वहाँ जाना बंद कर दूँगा, तो यहाँ पर गोइंग जो है वो आपको gerund है। वही बात है कि स्टॉप है पहला वर्ब और दूसरा गोइंग है, इसलिए गोइंग gerund है, I am going बिल्कुल नहीं होगा। अगला है he stopped teaching my daughter, है ना, उसने जो है मेरी बेटी को पढ़ाना बंद कर दिया, तो यहाँ टीचिंग हो गया, स्टॉप्ड पहले से है और ये टीचिंग जब आया तब जो है ये gerund कहलाया। I think of presenting a gift on his birthday, मैं उसके जन्मदिन पर एक गिफ्ट जो है प्रेजेंट करने की सोच रहा हूँ। अच्छा थिंक ऑफ है, यही I am presenting रहता तो नहीं होता है ना, तो प्रेजेंटिंग हो गया। It is no use coming here, है ना, यहाँ पर कमिंग हो जाएगा, है ना, यहाँ आने का कोई फ़ायदा नहीं। प्लेइंग मेक्स अस हेल्दी, खेलना हमें हेल्थी बनाता है, स्वस्थ बनाता है, तो प्लेइंग यहाँ सब्जेक्ट के रूप में, इसलिए यह भी gerund है। अगला है स्टॉप क्वारलिंग, झगड़ा बंद करो, तो यहाँ पर जो है यानी वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में यहाँ पर आ रहा है, यह भी जो है आपको gerund है। नो मरमरिंग, तो ऐसे कमांड्स वाले में भी यानी बात मत करो, बातचीत मत करो, मरमर मीन्स बुदबुदाना, तो यह भी हो जाएगा। Stop writing the time is over, तो स्टॉप कमांड ऐसे करके राइटिंग जो हो गया यह भी gerund है, यानी समय समाप्त हो चुका है, लिखना बंद करो। वुड you mind, है ना, ऐसा करके भी रहे क्या आप बुरा तो नहीं मानोगे, कमिंग here यानी यहाँ आने का बुरा नहीं ना मानेंगे, तो यहाँ कमिंग जो है सो हो गया आपको gerund. फिर है आपका twenty nine, would you mind my closing the door, है ना, मीनिंग दिया ही हुआ है, तो यहाँ क्लोजिंग हो जाएगा। I love singing songs, मैं जो है गाना गाना बहुत पसंद करता हूँ, यहाँ सिंगिंग ऑब्जेक्ट हो गया। लव मीन्स देखिए कई वीडियोज़ में मैं बता चुका हूँ, लव मीन्स बहुत पसंद करना, कहेंगे सर प्यार करना नहीं होता, वो तो होता ही है, लेकिन आपको जनरली जो है वो सेंटेंसेज में यही यूज़ है। अब I love तो प्रिय प्यार करता हूँ <laughs> गाना गाने का, तो ऐसा तो होता नहीं, बहुत पसंद करता हूँ। जैसे I love mangoes, यहाँ क्या हुआ, मैं आम को बहुत पसंद करता हूँ।
Friends, एक रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो। इस वीडियो में किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट करें, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूं, थोड़ी देर से ही सही। और यदि क्वेश्चन में कन्फ्यूजन हो तो वो क्वेश्चन टाइप कर दे तो मेरे लिए आसान होगा, नहीं तो फिर बुक निकालो, एक्सरसाइज निकालो, थोड़ा टाइम लग जाता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.